हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Noor's kitchen में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे rasmalai की रेसिपी, जो आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। आप इसे फॉलो करें, बिना स्किप किए आप मेरा वीडियो पूरा देखें, तभी आपको समझ में आएगा। और ये इसकी पूरी परफेक्ट रेसिपी है, आप स्टेप बाय स्टेप देखते जाएं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम rasmalai के लिए छेना बनाएंगे। छेना बनाने के लिए हम यहाँ पर दो लीटर दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जितना आपको rasmalai बनाना है। हम यहाँ पर दो लीटर का इस्तेमाल कर रहे हैं। पहले हम दूध को अच्छी तरह से बॉयल कर लेंगे। हाई फ्लेम पे इसे अच्छी तरह से बॉयल कर लें। जब बॉयल आ जाए तो गैस बंद कर दें और इसे इस तरह से चलाते हुए आप ठंडा कर दें। इसे रखना नहीं है, नहीं तो इसमें ऊपर से मलाई जम जाएंगे तो अच्छा छेना नहीं फटेगा। इसलिए आप चम्मच को इस तरह से चलाते रहें। जब हल्का ठंडा हो जाए तब इसमें हम क्या करेंगे, दो चम्मच विनेगर लेकर उसमें थोड़ा सा पानी मिक्स कर लेंगे और फिर थोड़ा-थोड़ा इसमें हम डालेंगे। आप चाहे तो इसे नींबू के रस से भी फाड़ सकते हैं, मगर पहले आप नींबू का रस निकाल लें। उसमें बीज नहीं गिरना चाहिए, नहीं तो अगर बीज चले जाएंगे तो कड़वे हो जाएंगे। इसलिए आप पहले नींबू का रस निकाल लें, उसके बाद ही इसमें मिक्स करें। ये देखिए दूध फट गया है। इसे कहते हैं दूध का दूध और पानी का पानी। अब हम इसमें से छेना निकाल लेंगे। तो चलिए इसे हम छान लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है, उसमें छन्नी इस तरह का रख लें और एक सूती का कपड़ा इसमें रख लें। अब इसमें हम छेने को निकाल लेते हैं और इसे ठंडे पानी से अच्छी तरह से हम धो देंगे ताकि इसमें से स्मेल निकल जाए और खट्टापन भी इसका दूर हो जाए। इससे छेने टेस्टी लगेंगे। अब हम इसे अच्छी तरह से धो लेते हैं और इसे बांधकर हम गाड़ कर अच्छी तरह से निचोड़ लें इसका पानी। एक बूंद भी इसमें पानी नहीं रहना चाहिए। उसके बाद इसे हम 20 मिनट के लिए कम से कम रख देंगे। अब चलते हैं रबड़ी बनाने की तरफ। अब हम रबड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम दूध को गर्म कर लेते हैं। यहाँ पर हमने एक लीटर दूध का इस्तेमाल किया है। आपको जितनी रबड़ी चाहिए उस हिसाब से आप ले सकते हैं। उसके बाद इसे हम अच्छी तरह से बॉयल कर लेंगे। अच्छी तरह से इसे बॉयल करें, हल्का हल्का चलाते रहें इसे। ये देखिए दूध बॉयल हो गया है। इसे कम से कम हम पाँच से दस मिनट पकाएंगे, हल्का गाढ़ा होना चाहिए। अब इसमें हम चीनी मिक्स कर देंगे। चीनी मैंने यहाँ पे हाफ कप लिया है। आप जितना मीठा खाते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली उसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इसे भी कम से कम पाँच मिनट पकाएं। उसके बाद हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। यहाँ पर मैंने काजू और आलमंड बादाम लिया है। आप अपनी मर्ज़ी से जो भी आपको पसंद है वो ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। जो आपके पास अवेलेबल हो वो ले सकते हैं। अगर ना भी डालना चाहे तो कोई बात नहीं, मगर इससे अच्छा टेस्ट आता है। हलवाई लोग इसे ज़रूर डालते हैं।
अब इसमें कलर के लिए हम थोड़ा सा फूड कलर चुटकी भर डाल देंगे। आप चाहे तो इसमें केसर भी डाल सकते हैं, अगर ना हो तो चुटकी भर हल्दी भी डाल सकते हैं, उससे भी कलर अच्छा आएगा। अब इसमें हम खुशबू के लिए थोड़ा सा केवड़ा डाल देंगे। तीन चार बूंद इसमें केवड़ा वाटर डाल दें। अगर नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, कोई बात नहीं है। ये देखिए हमारी रबड़ी तैयार हो गई है। इस तरह से पतली होनी चाहिए, ज़्यादा गाढ़ी आप ना करें। पतली रहेगी तो अच्छे से रसगुल्ले में सोख हो जाएगी और रसगुल्ले के अंदर तक इसका टेस्ट जाएगा। अगर गाढ़ी रहेगी तो रसगुल्ले अंदर से फीके लगेंगे। अब चलिए रबड़ी तैयार हो गई है, इसे ठंडा करने के लिए रख देते हैं और अब हम रसगुल्ले की तैयारी करते हैं। ये देखिए छेने में से पानी बिल्कुल ही निकल गया है, एकदम सूख गया है। अब इसे पंद्रह से बीस मिनट रखेंगे तो पानी निकल जाते हैं। इसमें पानी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो आपके रसगुल्ले अच्छे नहीं बनेंगे। इस तरह से आप इसे मसल लें कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक, जब तक सॉफ्ट डो ना बन जाए। इस तरह से हथेली से आप इसे प्रेस करते रहें, थोड़ी मेहनत तो लगती ही है। अब चलिए इसे अच्छी तरह से हम मसल लेते हैं। ये देखिए इस तरह से दबा दबा कर मसलें। ये देखिए कितनी सॉफ्ट हो गई है, एकदम मक्खन के तरह। ये देखिए ये प्लेट छोड़ने लगी है, इसका मतलब ये तैयार हो गई है बनने के लिए। अब इसमें हम एक चम्मच मैदा डाल देंगे। अगर मैदा ना हो तो आप कॉर्नफ्लावर भी डाल सकते हैं इस जगह पे। इससे अच्छे रसगुल्ले बनते हैं। ये देखिए इस तरह से आप इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। कम से कम पाँच मिनट इसे भी हम मिला लेंगे। ये देखिए अब इसके हम छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। आपको जितने बड़े साइज़ के चाहिए उतने बड़े ही बनाए, मगर यहाँ पर मैं anguri rasmalai बना रही हूँ तो मैंने छोटे बॉल्स लिए हैं। ये देखिए इस तरह से मैं छोटे छोटे बॉल्स कट कर लूँगी पहले। इससे आसानी होती है बॉल्स बनाने में और सब बराबर बॉल्स बनते हैं, इसलिए आप पहले छोटे छोटे टुकड़े कर लें इसके। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए रसगुल्ले कितने अच्छे से बन रहे हैं ना और कितने स्मूथ लग रहे हैं ना। आप जितना अच्छा डो स्मूथ करेंगे उतना अच्छा आपका रसगुल्ला बनेगा। अगर डो आपका स्मूथ नहीं रहेगा, दाना दाना अगर रह गया छेना में तो आपका रसगुल्ला फट जाएगा। इसीलिए आप डो को बहुत अच्छी तरह से गूंधें, मक्खन की तरह हो जाए तभी इसके रसगुल्ले बनाए तो आपके रसगुल्ले नहीं फटेंगे। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं ना। अब चलते हैं इसका चाशनी बना लेते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे, उसमें हम एक कप चीनी डाल देंगे, फिर तीन कप पानी डालेंगे। इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा डालना है क्योंकि इसमें हमें रसगुल्ले को बॉयल करना है। अब इसमें हम तीन इलायची डाल देंगे खुशबू के लिए। अब इसे अच्छी तरह से हम बॉयल कर लेंगे। हाई फ्लेम पे ही बॉयल कर लें। जब अच्छी तरह से बॉयल हो जाए तब इसमें हम रसगुल्ले को डालेंगे। धीरे धीरे रसगुल्ले को डालें ताकि पानी का फ्लेम कम ना हो, ये खौलता ही रहे।
क्योंकि खौलते हुए पानी में अगर आप नहीं डालेंगे रसगुल्ले को तो ये फट जाएँगे, इसलिए आप हाई फ्लेम पे ही इसे डालें। पानी ठंडा नहीं होना चाहिए, इसलिए एक एक करके डालें, इकट्ठे न डालें सभी रसगुल्ले को। इस तरह से आप थोड़ा सा चम्मच से रस डालते रहें ऊपर से, ताकि ऊपर से भी इसका लेयर पक जाए। दो तीन मिनट आप इसे ना चलाएँ, इसी तरह से छोड़ दें। उसके बाद आप इसे चम्मच से ऊपर से रस डालते रहें, ताकि इसके ऊपर का लेयर भी अच्छी तरह से पक जाए। ये देखिए, इस तरह से आराम आराम से इसे घुमाते रहें और रस ऊपर से डालते रहें। इस तरह से क्या होगा कि आपके रसगुल्ले एक बराबर से पकेंगे चारों तरफ से। अब इसे हम पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। ढककर इसे हाई फ्लेम पे ही पकाएं, लो फ्लेम ना करें और पाँच मिनट के लिए आराम से छोड़ दें इसे पकने के लिए। पाँच मिनट के बाद ये देखिए ऊपर कितने झाग आ गए हैं ना। झाग से क्या हुआ कि ऊपर से भी अच्छी तरह से पक जाएगा, इसलिए इसे ढककर पकाना ज़रूरी होता है। ये देखिए रसगुल्ले कितने बड़े साइज़ के हो गए हैं, यानी कि ये स्पंजी बने हैं। मैं इसे पानी में निकाल कर चेक करके बताती हूँ। ये देखिए इस तरह से आप पानी में डालेंगे, अगर रसगुल्ले नीचे बैठ जाएं तो समझे कि रसगुल्ले एकदम परफेक्ट बने हैं। ये देखिए इस तरह से आपको मैं दबा कर भी दिखा रही हूँ। ये स्पंज के तरह पूरे हो गए हैं। ये देखिए अब इसे हम ठंडे पानी में निकाल के रख देंगे पाँच मिनट के लिए। जब ये ठंडे हो जाएंगे तब मैं इसे सर्व करूँगी। चलिए रसगुल्ले को मैंने ठंडा कर लिया है, पाँच मिनट हो गए हैं। अब इसे हम पानी निचोड़ लेंगे और इसे हम सर्व कर लेंगे। ये देखिए कितने रसगुल्ले स्पंजी बने हैं ना, दबाने से ऊपर आ जा रहे हैं। इसका मतलब समझिए कि ये रसगुल्ले स्पंजी बने हैं। ये एकदम परफेक्ट मेजरमेंट है। आप इसी तरह से बनाएं, कभी आपके रसगुल्ले फेल नहीं होंगे। और आप इसे फेस्टिवल में भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं या ऐसे भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। अब इसे हम रबड़ी से सर्व कर लेंगे। ऊपर से रबड़ी डाल दें इस तरह से और इसे हम आलमंड और थोड़े से पिस्ते से गार्निश कर लेते हैं। इसकी खूबसूरती और बढ़ जाएगी। ये ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी है। ये देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं ना, खाने का मन कर रहा है देखते ही। अब इसे ठंडा करके खाएं। गरम-गरम टेस्ट ज़्यादा अच्छे नहीं लगते हैं, इसलिए आप इसे ठंडा करके ही खाएं। मगर मुझे तो बर्दाश्त नहीं हो रही है, मैं इसे खाने जा रही हूँ। आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें। देखने में डिलीशियस लग रहे हैं ना, खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। आप अपने फैमिली को बनाकर खिलाएं, बहुत पसंद आएंगे, आपकी तारीफ़ें भी मिलेंगी। और पसंद आए तो अपने दोस्तों में शेयर करें, वीडियो को लाइक्स करें, कमेंट्स करें। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। मिलते हैं अगले वीडियो में, खुश रहें। Thanks for watching.